Hello students, welcome once again. Students, आज हम centralidea स्टडी कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ की पोयम childhood का। इस पोयम के पोएट हैं Marcus Naton. Childhood poem has been written by Marcus Naton. तो पहली लाइन में सबसे पहले हमने यही बता दिया है कि childhood poem लिखी गई है मार्कस नेटन के द्वारा। He thinks over his lost childhood. इस पोयम में वह अपने खोए हुए childhood, बचपन के बारे में सोचते हैं। In this poem he ask question. इस पोयम में वह पूछते हैं क्वेश्चन, रिमेम्बरिंग, याद करते हुए, द मोमेंट, उस पल को, when he lost his childhood, जब उन्होंने अपना बचपन खो दिया। In this poem, he asks question remembering the moment when he lost his childhood. तो इस पोयम में वो प्रश्न पूछते हैं ये याद करते हुए कि आखिरकार उनका बचपन कब खो गया। He wonders about the moment. वह आश्चर्य करते हैं, सरप्राइज हैं। He wonders, वह आश्चर्य करते हैं, अबाउट द मोमेंट, उस पल के बारे में, where he lost the innocence, जब उनकी मासूमियत खो गई, एंड रियलाइज्ड, और उन्होंने रियलाइज किया, एहसास किया, that the world is not, कि ये संसार नहीं है, व्हाट इट अपीयर्स, जैसा कि यह दिखाई देता है। तो इस पोयम में वो ये बात बताते हैं कि मैंने जैसे जैसे इस संसार को समझा तो मेरी मासूमियत खो गई और मैं ये समझ गया कि ये संसार व्हाट इट अपीयर्स, जैसा दिखाई देता है, वर्ल्ड इज नॉट सो, ये संसार वैसा नहीं है। ही रिकॉल्स, रिकॉल्स दोबारा याद करना, फिर से याद करना, दोहराना। He recalls when his thoughts change, उन्हें याद आ रहा था, वह दोबारा दोहरा रहे थे, माइंड में याद कर रहे थे कि उनके विचार कब चेंज हो गए। व्हेन हिज थॉट्स चेंज, जब उनके विचार बदल गए। एंड ही रियलाइज्ड, और उन्होंने ये रियलाइज किया, the hypocrisy of people around him, अपने चारों ओर जो लोग हैं, उनके चारों ओर जो सोसाइटी है, जो लोग हैं, उनकी हिपोक्रेसी, उनकी पाखंडता। पाखंडता मतलब एक तरीके से कि बातें कुछ और करना और व्यवहार में असलियत में कुछ और होना, तो ये कहलाता है हिपोक्रेसी, पाखंड, कि इंसान इतना अच्छा है नहीं लेकिन अच्छा बनकर दिखाता है, या इतना बुरा है नहीं जितना बुरा बनके दिखाता है। तो ये चीज हिपोक्रेसी कहलाती है कि कार्यशैली कुछ और है लेकिन अंदर उनके मन में दूसरे विचार हैं।
The poet is trying to realise, कवि कोशिश कर रहे हैं रियलाइज करने की, वो चीज़ समझने की, द एज, उस उम्र को, when he lost his childhood, जब उन्होंने अपना बचपन खो दिया। लास्ट वीडियो में हमने इस पोएम को हिंदी मीनिंग के साथ एक्सप्लेन किया है, समझा है। अगर आप इस चीज़ को मिस कर गए हैं, इस वीडियो को देख नहीं पाए हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने इस वीडियो का लिंक प्रोवाइड किया है, जहां से आप इस वीडियो को हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ समझ सकते हैं। और तब आपको ये centralidea और अच्छे से समझ में आएगा कि इस पूरी पोएम में किस चीज़ के बारे में कैसे उन्होंने childhood को लेकर बताया है। पोएट इस पोएम में यही कोशिश कर रहे हैं, यही समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार when his lost, when he lost his childhood, उनका बचपन उन्होंने कब खो दिया। सो ही कीप सेइंग, इसीलिए वो बार-बार कहते हैं, when did my childhood go, मेरा बचपन कब चला गया, कब वो बड़े हो गए, कब उन्हें दिन, कब उन्होंने दुनियादारी की इन सभी बातों को समझा और उनकी बचपन की भोली भाली बातें मिस हो गई, ये वो समझ नहीं पाए कि ऐसा कौन सा पल था जिस समय मेरा बचपन चला गया। centralidea के लास्ट स्टेंजा में लिखेंगे ही फाइनली रियलाइजेज, अंत में आखिरकार उन्हें ये रियलाइज हुआ, ये समझ आया दैट कि his childhood has gone to some forgotten place, उनका बचपन किसी भूली हुई जगह पर चला गया है, एक ऐसी जगह पर चला गया है जहां से वापस लौटने का और रास्ता बचपन भूल गया, वो वापस लौटकर नहीं आ सकता। That is hidden in an infant's face, और शायद वो जगह छुपी हुई है किसी इन्फेंट, बच्चे के चेहरे में। तो बच्चे के मासूम चेहरे में ही उनका बचपन कहीं छिप गया है। ये लाइन पोयम की ही एग्जैक्ट लाइन ली गई है, some forgotten place that is hidden in an infant's face. इस तरह से लिखने से आपका centralidea बहुत इंप्रेसिव बनता है। हो सके तो आप इन वर्ड्स को ब्लैक पेन से अलग हाईलाइट करते हुए बता सकते हैं। इससे टीचर बहुत खुश होते हैं और मार्क्स आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। तो I hope, I hope students आपको ये centralidea समझ में आया होगा। आप पोएम की एक्सप्लेनेशन भी सुन सकते हैं। तो इस, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फर्स्ट टाइम हमारे इस चैनल पर हैं तो हमारी और वीडियोस से आप अपने सिलेबस को पूरा कर सकते हैं, समझ सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो, कोई भी बात आप पूछना चाहें तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.